हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका asfilmymate के एक और नई वीडियो में। आज मैं आपको इंडियन सिनेमा की सात ऐसी सस्पेंस थ्रिलर मूवीज के बारे में बताने वाला हूं जो कोर्ट रूम और लीगल ड्रामा पर आधारित है, जिसमें आपको रोंगटे खड़े कर देने वाली क्राइम ड्रामा, मिस्ट्री, सस्पेंस और थ्रिल देखने को मिलेगा। इन सभी मूवीज को IMDb पर 5.7 से लेकर 8.2 आउट ऑफ 10 तक का रेटिंग मिला है। और खुशी की बात यह है कि इस लिस्ट की लगभग सभी मूवीज आपको यूट्यूब पर ही देखने को मिल जाएगी। तो बने रहे इस वीडियो के लास्ट तक, क्योंकि लास्ट में मैं एक जबरदस्त बोनस मूवी भी बताने वाला हूँ। और अगर आप सस्पेंस थ्रिलर मूवी देखना पसंद करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए इस काउंटडाउन लिस्ट को शुरू करते हैं। लेकिन काउंटडाउन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने Filmymate को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पे सेलेक्ट कीजिए, ताकि ऐसे ही वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। नंबर सेवन पर आती है साल दो हज़ार बीस में रिलीज हुई crime drama thriller movie three seventy six D, जिसको IMDb की तरफ से 5.7 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिला है। वहीं 90% गूगल यूजर्स ने इसे लाइक किया है। इस मूवी के लीड रोल में आपको दीक्षा जोशी, प्रियंका शर्मा, सुमित सिंह के साथ और भी स्टार्स देखने को मिलेंगे। बात करें इस मूवी के कहानी की तो दिल्ली की सड़कों पर एक चौंका देने वाली क्राइम होता है जो दो भाइयों की जिंदगी बदल देता है। और जैसे जैसे वह कानून का सहारा लेते हैं, आखिर में उन्हें यह एहसास होने लगता है कि मौजूदा कानून उन्हें न्याय नहीं दिला पाएगा। तो क्या उन दोनों को न्याय मिल पाता है या नहीं, ये सब आपको मूवी में बहुत ही सस्पेंस के साथ दिखाया गया है। ये bollywood की मूवी है जिसे आप शेमारू मूवीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर देख पाएंगे। नंबर सिक्स पर आती है साल दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई bollywood की legal drama thriller movie मुल्क, जिसको IMDb की तरफ से 6.9 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिला है। वहीं 85% गूगल यूजर्स ने इसे लाइक किया है। इस मूवी के लीड रोल में आपको तापसी पन्नू, ऋषि कपूर, आशुतोष राणा के साथ और भी स्टार्स देखने को मिलेंगे। बात करें इस मूवी के कहानी की तो मुराद अली मोहम्मद अपने परिवार के साथ खुशीपूर्वक जीवन बिता रहा होता है, लेकिन उनके लाइफ में एक बड़ा प्रॉब्लम तब आता है जब उनका बेटा एक आतंकवादी संगठन में शामिल हो जाता है और उनके परिवार पर आतंकवादी समूहों के साथ संबंध रखने का आरोप लगाया जाता है, जिसके बाद मोहम्मद और उनकी बहू मिलकर अपनी बेगुनाही साबित करने की कोशिश करती है। तो क्या वे लोग अपनी लाइफ वापस खुशी से जी पाते हैं या नहीं, ये सब आपको मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा। ये मूवी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएगा। अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नंबर फाइव पर आती साल दो हज़ार चौदह में रिलीज हुई मराठी लैंग्वेज की लीगल ड्रामा मूवी कोर्ट, जिसको इसी नाम से हिंदी में भी रिलीज किया गया है। इस मूवी को IMDb की तरफ से 7.7 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिला है। वहीं 89% गूगल यूजर्स ने इसे लाइक किया है। इस मूवी के लीड रोल में आपको विवेक गोम्बर, वीरा सथीदार, गीतांजलि कुलकर्णी के साथ और भी स्टार्स देखने को मिल जाएंगे। बात करें इस मूवी के कहानी की तो एक सोशल एक्टिविस्ट जो लोकगीत का उपयोग करके अपने मैसेज को लोगों तक पहुंचाता है, लेकिन कहानी मोड़ तब लेती है जब एक सेवेज वर्कर को आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप में उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है, जिसके बाद दोनों पक्षों के वकील कोर्ट में अपनी अपनी बात रखते हैं। तो आगे मूवी में क्या क्या होता है ये सब आपको मूवी में बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ दिखाया गया है। ये मूवी यूट्यूब पर हिंदी में अनऑफिशियली अवेलेबल है, तो जल्द इस मूवी को देख लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। नंबर फोर पर आती है साल दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई तमिल लैंग्वेज की crime drama thriller movie Nerkonda Paarvai, जिसको महारक्षक नाम से हिंदी में डब किया गया है। इस मूवी को आईएमडीबी की तरफ से 7.8 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिला है। वहीं 90% गूगल यूजर्स ने इसे लाइक किया है। इस मूवी के लीड रोल में आपको अजीत कुमार, श्रद्धा श्रीनाथ, विद्या बालन के साथ और भी स्टार्स देखने को मिलेंगे। बात करें इस मूवी के कहानी की तो ये कहानी तीन लड़कियों के इर्द गिर्द घूमती है जो गलती से एक क्राइम में फंस गई है। वहीं वेतरन नाम का हाल ही में रिटायर हुआ एक वकील है जो उसकी प्रॉब्लम देखकर तीनों लड़कियों को मदद करने के लिए उन्हें कोर्ट में रिप्रेजेंट करते हैं, जिसमें उन्हें बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। तो वह कौन सा क्राइम है और असली गुनहगार कौन है, ये सब आपको मूवी में बहुत ही ज्यादा सस्पेंस के साथ दिखाया गया है। इस मूवी को भी आप यूट्यूब पर हिंदी में अनऑफिशियली देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप इसे मेरे टेलीग्राम चैनल से भी देख सकते हैं। नंबर थ्री पर आती है साल दो हज़ार सोलह में रिलीज हुई bollywood की legal drama thriller movie Pink, जिसको आईएमडीबी की तरफ से 8.1 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिला है। वहीं 90% गूगल यूजर्स ने इसे लाइक किया है। इस मूवी के लीड रोल में आपको कृति कुलकर्णी, तापसी पन्नू, अमिताभ बच्चन के साथ और भी स्टार्स देखने को मिलेंगे। बात करें इस मूवी के कहानी की तो कहानी तीन लड़कियों के इर्द गिर्द घूमती है जो गलती से क्राइम में फंस गई है। वहीं दीपक सहगल नाम का हाल ही में रिटायर्ड हुआ एक वकील है जो उन तीनों लड़कियों को मदद करने के लिए उन्हें कोर्ट में रिप्रेजेंट करते हैं, जिसमें उन्हें बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। तो वह कौन सा क्राइम है और आगे मूवी में क्या क्या होता है, ये सब आपको मूवी में बहुत ही सस्पेंस के साथ दिखाया गया है। इस मूवी की कहानी इतनी स्ट्रांग है जिसको तमिल में नेरकोंडा परवाई और तेलुगु में वकील साहब टाइटल्स के साथ रीमेक किया गया है। फिलहाल ये मूवी यूट्यूब पर अनऑफिशियली अवेलेबल है, तो जल्द इस मूवी को देख लीजिए और आप इसे मेरे टेलीग्राम चैनल से भी देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। नंबर टू पर आते साल दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई bollywood की mystery crime thriller movie section 375, जिसको आईएमडीबी पर 8.1 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिला है। वहीं 95% गूगल यूजर्स ने इसे लाइक किया है। इस मूवी के लीड रोल में आपको मीरा चोपड़ा, अक्षय खन्ना, ऋचा चड्ढा के साथ और भी स्टार्स देखने को मिलेंगे। बात करें इस मूवी के कहानी की तो रोहन खुराना एक प्रसिद्ध फिल्म डायरेक्टर है, जिस पर एक junior costume designer Anjali Dangal द्वारा रेप का आरोप लगाया जाता है, जिसके बाद इस केस की सुनवाई सेशन कोर्ट में होती है। तो क्या रोहन खुराना सच में गुनहगार है या कुछ और, जानने के लिए आपको मूवी पूरा देखना पड़ेगा। इस मूवी के लास्ट का सस्पेंस आपके होश उड़ा देगी। इस मूवी को आप मेरे टेलीग्राम चैनल से देख सकते हैं। नंबर वन पर आती साल दो हज़ार बारह में रिलीज हुई bollywood की biography legal drama movie Shahid, जिसको आईएमडीबी की तरफ से 8.2 आउट ऑफ 10 का शानदार रेटिंग दिया गया। वहीं 86% गूगल यूजर्स ने इसे लाइक किया है। इस मूवी के लीडर में आपको राजकुमार राव, प्रभुलीन संधू, के के मेनन के साथ और भी स्टार्स देखने को मिलेंगे। बात करें इस मूवी के कहानी की तो ये कहानी सच्ची घटना पर आधारित है, जिसमें एक पूर्व मिलिटेंट ऑपरेटिव शाहिद आजमी एक क्रिमिनल लॉयर बनता है ताकि वह उन लोगों को न्याय दिला सके जिन्हें आतंकवाद का झूठा दोषी ठहराया गया है। तो क्या उनका मिशन कामयाब हो पाता है या नहीं और उसमें उन्हें किन किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, ये सब आपको मूवी बहुत ही सस्पेंस के साथ दिखाया गया है। ये मूवी यूट्यूब पर अनऑफिशियली अवेलेबल है, तो जल्द इस मूवी को देख लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बोनस मूवी शौर्य साल दो हज़ार आठ में रिलीज हुई है bollywood की क्राइम ड्रामा थ्रिलर मूवी है, जिसको आईएमडीबी की तरफ से 7.3 आउट ऑफ 10 का रेटिंग मिला है। वहीं 77% गूगल यूजर्स ने इसे लाइक किया है। इस मूवी के लीड रोल में आपको के के मेनन, राहुल बोस, जावेद जाफरी के साथ और भी स्टार्स देखने को मिलेंगे। यह एक army based court room drama movie है जिसे आप पेन मूवीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर देख पाएंगे। तो ये थी साउथ की सात best court room legal drama movie. आगे आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट में जरूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और अपने फिल्मी मेट्स के साथ शेयर कीजिए। साथ ही इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर फॉलो करना मत भूलिएगा, यूजर आईडी asfilmymate, ताकि आपको नई नई मूवीज और वेब सीरीज के अपडेट्स वहाँ भी मिलती रहे। Thanks for watching.